सो गाइस अगर मैं आपसे कहूं कि आप अपने watch time को ट्रिपल सी के थ्रू 1 month के अंदर ही कंप्लीट कर सकते हो, तो भाई आपका सबसे पहला सवाल जो है वो ये होगा कि ट्रिपल सी तो एक कंप्यूटर कोर्स होता है और इससे watch time कैसे कंप्लीट किया जा सकता है। लेकिन अगर आप अपने watch time को कंप्लीट करना चाहते हो तो भाई मैंने ट्रिपल सी को कुछ अलग तरीके से ही डिजाइन किया है आपके लिए, और आप उससे जो है 100% अपने watch time को कंप्लीट कर पाओगे, क्योंकि आप जो है काफ़ी ज़्यादा टेंशन में रहते हो कि किस तरीके से अपने watch time को कंप्लीट किया जाए। आप जो है किसी एप्लीकेशन के थ्रू watch time को कंप्लीट करने की कोशिश करते हो या फिर आप जो है किसी पेड तरीके को अपनाते हो अपने watch time को कंप्लीट करने के लिए। लेकिन आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है, क्योंकि मैंने ट्रिपल सी के थ्रू आपके लिए watch time को कंप्लीट करने की ट्रिक निकाली है, जिससे कि आप 100% अगर उसको फॉलो करते हो तो अपने 1 month के अंदर ही watch time तो क्या उससे भी कई ज़्यादा घंटे आप कंप्लीट कर पाओगे। तो बने रहो वीडियो में एंड तक। बट आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि भाई अगर चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको जेन्युइन कंटेंट मिलता है और मिलता रहेगा। तो ट्रिपल सी की फुल फॉर्म तुम्हारे भाई ने कुछ इस तरीके से डिजाइन की है कि सबसे पहले कॉन्टेंट, उसके बाद कंसिस्टेंसी और उसके बाद कॉल टू एक्शन। इन तीनों के बारे में ही आज आपको बताऊंगा और इसी से आप अपने watch time को कंप्लीट कर पाओगे। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं कंटेंट की। आप जो है youtube पर जिस भी तरीके से वीडियो बनाते हो तो क्या आपने कंटेंट पे आप रिसर्च करते हो या नहीं, ये कमेंट करके मुझे सबसे पहले ज़रूर बताना, क्योंकि अगर अपने कंटेंट ही खराब कर दिया तो भाई आप कितनी भी मेहनत कर लो आप youtube पर कभी सफल नहीं हो पाओगे, क्योंकि कंटेंट सबसे ज़्यादा मायने रखता है कि आपकी ऑडियंस जो है क्या देखना पसंद करती है और आप जो है किस तरीके की वीडियोस बनाते हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि जब ये टिकटॉक का दौर चल रहा था तब जो है टिकटॉक का ऑडियंस आपका देखना पसंद करती थी और आप जो है अभी भी उसी से रिलेटेड वीडियो बना रहे हो तो भाई आपका चैनल जो है कभी भी चल नहीं पाएगा। कंटेंट पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको कंटेंट अच्छा बनाना है भाई, यही होता है watch time के लिए सबसे पसंद, क्योंकि आप जब भी अपने चैनल में जाओगे, एनालिटिक में जाओगे तो वहां पे आप देखोगे कितनी देर आपके वीडियो को ऑडियंस आपकी देखती है और अदर चैनल आपके कौन सी ऑडियंस देखती है, जो कौन से चैनल है जो आपकी ऑडियंस देखती है। तो यही आपका मैटर करता है कि कंटेंट में आपके अगर दम है तो आपको जो है 5 मिनट की वीडियो है तो आपको 4 मिनट 3 मिनट से ज़्यादा देखी जाएगी, और अगर आपके कंटेंट में दम नहीं है तो भाई उसको जो है 5 सेकंड 10 सेकंड इतनी देर देखने के बाद ही स्किप कर दिया जाएगा। तो ये होता है कंटेंट। तो सबसे पहले नंबर पे जो है आपकी वीडियो में watch time लाने के लिए जो बेटर करता है वो होता है आपका कंटेंट। तो सबसे पहले आपको जो है कंटेंट पे ध्यान देना है। इसके बाद जो है बात करते हैं कंसिस्टेंसी। अब कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है, अगर आप youtube पर वीडियोस बनाते हैं तो आपको पता होगा कि हर कोई आपसे यही कहता है कि रेगुलर वीडियो बनाओ, कंसिस्टेंसी बनाए रखो youtube पर, तभी आप सफल हो पाओगे। तो भाई कंसिस्टेंसी का मतलब ये नहीं है कि आप जो है youtube पर रोज़ की 5 वीडियो डालो, रोज़ की 10 वीडियो डालो या रोज़ की एक वीडियो डालो। भाई कंसिस्टेंसी का मतलब ये होता है कि अगर आप अपनी एक वीडियो डालते हो रोज़ की अपने चैनल पर तो आपको वो डालनी है, उसको मेंटेन करके ही रखना है, चाहे कुछ भी हो आपको जो है एक वीडियो डालना ही है। तो ये होती है आपकी कंसिस्टेंसी। अगर हाँ, अगर आप हफ्ते में एक वीडियो डालते हो, वीक में एक वीडियो डालते हो, तो आपको जो है फिर वीक में ही एक वीडियो डालना है, तो उसको भी कंसिस्टेंसी कहा जाता है। अब जो है आपको ये कुछ नहीं है डाउट कि आपको एक वीडियो अगर आप रोज डाल रहे हैं तो उसी को कंसिस्टेंसी कहते हैं। नहीं भाई, ये कोई मैटर नहीं करता। तो ये होती है कंसिस्टेंसी। तो इससे क्या होता है, अगर आप कंटिन्यू वीडियो डालते हो, कंसिस्टेंसी अपने चैनल पर बनाए रखते हो, तो उससे जो है आपके पास नई नई ऑडियंस जुड़ती है। भले ही आपके व्यूज़ पाँच या दस या पंद्रह बीस जितने भी आए, लेकिन आपको देखा होगा आपने कि आपके पास जो है नई नई ऑडियंस आती है। तो उससे क्या होता है, फिर आपको सब्सक्राइब भी मिलते हैं। उसके बाद क्या होता है, सब्सक्राइब मिलने के बाद जैसे ही वो आपके वीडियो पे क्लिक भी अगर कर देते हैं नए जो भी ऑडियंस आपके होते हैं, तो उसके बाद जब भी आप अपने चैनल पर वीडियो बनाओगे या कोई भी वीडियो अपलोड करोगे तो भाई जो आपके नए ऑडियंस आए थे उनको YouTube रिकमेंड करता है, सजेस्ट करता है, उनके ब्राउज फीचर में आपकी वीडियो को भेजता है। तो ये होता है आपका कंसिस्टेंसी का फ़ायदा। तो अगर आपने नहीं मेंटेन किया तो भाई सेकंड नंबर पर आप कंसिस्टेंसी मेंटेन करो। उसके बाद मैं आप बात करता हूँ तीसरे के बारे में, और तीसरा बहुत ज़रूरी है अगर आप अपने चैनल को बूस्ट करना चाहते हो। अब आपने कंटेंट भी अच्छा बना लिया, कंसिस्टेंसी आप बनाए हुए हैं यूट्यूब पर अच्छे से और बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, और फिर भी आप अपने चैनल पर कॉल टू एक्शन नहीं देते कि भाई जैसे आप पूछते नहीं कि आपको वीडियो का कौन सा पार्ट अच्छा लगा, या आप ये नहीं कहते कि भाई अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो भाई ये होता है आपका कॉल टू एक्शन। जरूर तो भाई आप इतनी मेहनत कर रहे हो तो आप क्यों नहीं कहते, आप अपने वीडियो में ज़रूर कॉल टू एक्शन दो, एक या दो, किसी भी तरीके से आप या वीडियो के शुरू में दो या वीडियो के बीच में दो या लास्ट में दो, लेकिन आपको कॉल टू एक्शन ज़रूर देना है, क्योंकि इतनी भाई कोई ध्यान नहीं रखता। अगर किसी को आप याद दिला दो कि भाई सब्सक्राइब करो तभी वो इस पर सब्सक्राइब पे बटन पर दबाएगा, वरना जो है किसी को इतना टाइम नहीं होता। यूजर्स आते हैं, आपकी वीडियो देखते हैं, चले जाते हैं। तो ऐसे अगर आप करते हो तो आप कभी भी ग्रो नहीं कर पाओगे, क्योंकि भाई इतना कोई सीरियस नहीं होता है कि वो आपको देखे और बिना कहीं सब्सक्राइब कर दे। हाँ, ऐसा कुछ टाइम में हो सकता है, एक परसेंट आपके साथ हो सकता है, लेकिन भाई हर कोई ऐसा नहीं होता। तो आपको क्या करना है, कॉल टू एक्शन जरूर से देना है। सो गाइस, अब मैंने आपको तीनों के बारे में बहुत अच्छे से बता दिया। तो आप जो है आपको क्या करना है, अगर आप अब चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर से कर देना। तो चलिए मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, जब तक के लिए thank you so much, thanks for watching.